उड़ा आरोगा बेहन बेटी की साधी में भी बादा आती है क्योंकि गाओं के गाओं तक जाने के लिए कोई सडक नहीं है सरकार की जितनी भी उजनाय चलती है इस गाओं में लागुन नहीं होती हरवार नदी की चपेट में गाओं तहसनाय सो जाता है जब कोई बीमार पड़ता है तो प्रकर्ण मुख्याला जाने के लिए दो नाओं में पार कर मरीज को ले जाना पड़ता है तीन बार नो दस बारा सबसे ज़्यादा अस्थती खराब है लगबग तीनो बार की आबादी चार्सों लोगों की है शुषासन नगर शुषातान नंगर नाम कैसे पड़ा। शुषासन नगर देखिये पहले उधर नदी में वह कटान में वह चला गया उसسب युषे बाद हम लोग प्रकणि वि Ist Rick heavy पोजारने के बाद कि इनला मुख्यासरबन्ज in महा दलीद रेटोला 40 घर का पड़़ीबार यहाँ पर है। लेकिन हम लोग को नहीं आने का और नहीं जाने का। कोई रोट न कोई घात न खुछू। हम लोग का पानी ही पानी इदर है। न त भी तक कोई हम लोग को बिजली न कोई चीज आया आया है। यहांग कोई नहीं तो बच्चा अभी तक जो है घुली डंटा खेल रहा है अगर घुली डंटा नहीं खेलेगा तो हम लोगों बच्चा करेगा किया नहीं तो इसकूल है डाक बोगर पन्जाद के वार नम्बर 12 बालूबस्ति गाउं का इस वस्तिती देखकर आप अंज़ाजा देख सकते हैं खुद ही देख सकते हैं कि कि सतरे से यहाँ के लोग रहते हैं और किस सतरे से हम लोग यहां Pपर मुजरबरल दिक्कत आरही है यहां पर बहुत सारी सुवीदा नहीं है जैसे स्वास्त शुद पियजल शिख्छा इत्यादी स्वरक इस सब घोर कमी है ना ही इसके आप अस्थानी पर कातों कोई रोडगाट नहीं है इसमें नदीका बगल में अपनीड़ी कशन नहीं हो तो अधिकाड़ी आता है देखने के लिए कोई नहीं आता है हम आथा इसम करें चले आता है कोई विकास का का में करता है आपका नाम क्या हुआ सिधाराम पंचाइट नाम क्या हुआ अपका मेरा नाम महभूब आलम हुआ पिता ग्याश्वद्दिन परगंट टेड़ागाइट पंचाइट डागपोखर वार्ड नमर बारक निवासी बालुवस्ति बलवाड़ाइगी के अंतरगत हम लोग है अलग को रास्ता देजिए सहलाब में ऐसा हो जाता है हम लोग का कि एक तो बीमारी पढ़ने से दवा का मिलना मुस्किल हो जाता है दोनों तरफ से नदी घिरा हुआ है पुड़ा निकल नहीं सकते हैं पछिम नदी है हम लोग ऐसा हाल में है कि हम लोग भूखे-भूखे मर जाते अन आज नहीं मिलता है मार्केट जाने का कोई रास्ता है का कची रोड भी निकाल के देते हैं कोई परसासन की तरफ से कोई आता है देखने की नहीं आता है हम लोग बार बार फोन के अगला आगस्त का सहलाब में जो जो हुआ डियम साहब को इसको भीजना है से यह साब को स मुखिया का अभी तक आवा गमन है